हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपका अपना YouTube channel santosh classes में। जैसा कि हम लोगों ने इससे पहले हम लोग साइंस का वीडियोस को बना रहे थे, बहुत सारे बच्चों ने कहा कि सर आप झारखंड के रिलेटेड भी वीडियोस लाइए। तो मैं आप लोग के सामने जो पहला नोटिफिकेशन वाला वीडियो है आपका झारखंड JE का, और झारखंड JE का मैं मैं इसके बारे में बताने मुझे इसलिए खुशी हो रही है क्योंकि मैं भी एक JE हूँ और मैं कौन सा किस डिपार्टमेंट में JE हूँ मैं ये नहीं बता सकता, लेकिन मैं एक JE हूँ, इसके लिए मैं इस वीडियो को लाया हूँ कि ताकि आप लोग मैं इसी से शुरुआत करना हो। इसके बाद मैं झारखंड से रिलेटेड आपको जो भी कंटेंट होगा मैं आपके लिए लेके आऊँगा, उस पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और उसके बारे में जो भी एग्जाम रिलेटेड टॉपिक रहेगा, भले वो jssc JE रहे, जेपीएससी रहे या फिर झारखंड से रिलेटेड जितने भी जॉब रहे जो आप लोग को झारखंड पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, उससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन का चर्चा करेंगे। अभी आते हैं हम लोग इस नोटिफिकेशन पे। इस नोटिफिकेशन में अभी झारखंड JE जो आपका 2014 में निकला हुआ था, 2022 में फिर से इसका सेकंड बार निकला, मतलब ये आपका दूसरी बार हम लोगों के कार्यकाल में, मतलब हम लोग का इस समय में, पढ़ाई के समय में 2021 का वैकेंसी था। उसके बाद किसी अपरिहार्य कारणों से इसका एग्जाम पोस्टपोन्ड भी हुआ, मतलब एग्जाम होने के बाद एग्जाम रद्द भी किया गया पेपर लीक हो जाने के कारण। आगे फिलहाल अभी चर्चा करते हैं कि आपका एडमिट का रिलीज रिलीज हो गया है, आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपका रिलीज हो गया। बिल्कुल भी देरी ना करते हुए आपके लिए समय दिया गया, आज से आपको एडमिट कार्ड आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको 22 तारीख को 6 बजे शाम तक, बिल्कुल भी भूले नहीं, इस इस टाइम को आप जरूर नोट रखें, बाईस बाईस दस बाईस दस को शाम 6 बजे तक आपको इसी समय तक आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। भूलिएगा बिल्कुल नहीं तो फिर से आपको मौका नहीं मिलेगा, क्योंकि 23 तारीख से आपका एग्जाम चालू है। 23 से लेके आपका 7 तक एग्जाम चलेगा, 23/10 से लेकर 7/11 तक, मतलब 7 नवंबर तक आपका एग्जाम चलेगा। आप बिल्कुल भी इसमें आपको ये करना नहीं। ये नोटिफिकेशन आपका कल ही शाम को आया था, देखिए ये आपका नोटिफिकेशन 17 तारीख, ये आपका कल ही ये नोटिफिकेशन आया था, जिसमें ये बताया गया है कि आप अपना अपना एडमिट कार्ड आप सत्रह अथी अठारह तारीख से, देखिए अठारह तारीख से आप डाउनलोड कर सकते हैं। कब तक? ये 22 तारीख तक आप, लेकिन शाम 6 बजे तक ही। एकदम इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप बिल्कुल भी आपको यदि पता है और यदि आपके दोस्त जो JE में अपियर हो रहे हैं, आप उसको ज़रूर बताइएगा कि आप इसको डाउनलोड कर ले। ये सत्रह तारीख का नोटिफिकेशन था, मैं कोशिश कर रहा था कल ही डाउनलोड, मतलब इसको अपलोड करने के लिए, लेकिन किसी कारण से बिजली नहीं रहने के कारण मैं अपलोड नहीं कर पाया। आप बिल्कुल भी नहीं, आप इस साइट में W W J S S C dot N I C dot in पर आपका जाकर आपका मोबाइल नंबर होना चाहिए जिसपे कि आप अपलोड किए थे, आपका उस पर ओ टी पी जाएगा और फिर आप उसको अपलोड कर सकते हैं। आपको लोग के लिए बहुत बहुत बेस्ट ऑफ लक आपके लिए कि आप जाकर एग्जाम को अपीयर होइए और अच्छे से अच्छे मार्क्स से आप उसको क्वालिफाई कीजिए, कि ताकि आप लोग को आगे चल के आपका लाइफ जो है एक स्टैंडर्ड लाइफ हो जाए और एक स्टेबल लाइफ हो जाए, कि आपको कभी किसी प्रकार का तकलीफ ना हो। बेरोजगारी बहुत बुरी चीज़ है, मैं उससे गुजरा हूँ, खैर मैं उस पर बात नहीं करूँगा। अभी फिलहाल इस वीडियो पे मैं ये बात करना चाह रहा हूँ कि बहुत किसी ने कहा कि सर होता है क्या ये JE, ये जो जूनियर इंजीनियर कनीय अभियंता जो कहा जाता है, ये होता है क्या, तो आप कैसे बनिएगा मैं उसके बारे में चर्चा करूंगा। आप उसकी तैयारी कैसे कीजिएगा, मतलब JE बनने के लिए, उसमें से SALARY कितना मिलता है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है। बहुत बहुत किसी ने जानने की कोशिश किया, मैं इसको मैं बताऊंगा, डिटेल्स बताऊंगा। और वैकेंसी कब निकलता है, ये मैं लगभग अभी चार चीज़ के बारे में आप लोग के साथ डिस्कस करूंगा और कोशिश करूंगा कि सारे जो इन्फॉर्मेशन है आपसे मैं डिस्कस करूं। तो आगे बढ़ने से पहले मैंने आपको जो बताया कि एडमिट कार्ड एकदम रिलीज हो चुका है, आप डाउनलोड जरूर कीजिए, आप भूलिएगा नहीं, आप उसको टालिए मत। ये नोटिफिकेशन आया था। अब मैं आपके बारे में चर्चा करता हूँ। पहला कि आपको आप JE कैसे बने। सबसे पहले इसके लिए आप लोगों को डिप्लोमा करना पड़ेगा, या फिर स्टेट गवर्नमेंट का कॉलेज से या फिर प्राइवेट कॉलेज से। आप जो आपका नॉन गवर्नमेंट है आप उससे कर सकते हैं, लेकिन वो AICTE आपका अप्रूव्ड होना चाहिए। इससे क्या होगा कि आपका जो कॉलेज आपका मान्यता प्राप्त कॉलेज आपका होना चाहिए। इसके बाद आप उसमें आपको जो रिक्वायर्ड ब्रांच है, मैकेनिकल, सिविल, इलेक्ट्रिकल, माइनिंग और भी बहुत सारे branch, electrical and communication, metallurgy, बहुत सारे इंजीनियरिंग होता है, इसमें आपको करना है। लेकिन अभी फिलहाल के लिए अभी का जो निकला है आपका मैकेनिकल, सिविल एंड इलेक्ट्रिकल का निकला है। तो इसके लिए मैं आपको व्हाइट पेज आपको थोड़ा सा आपके लिए मैं सुविधा के लिए लेता हूँ। इसमें जो निकला है वैकेंसी, स्टार्टिंग में जब ये 21 में दिया गया, 2021 में छठा वैकेंसी था, इसीलिए आपका वैकेंसी में स्टार्टिंग में ही लिखा है इस टाइप करके 6 2021 लिख देता है कि 2021 का ये छठा वैकेंसी है। इसमें जो स्टार्टिंग में जो निकला था, टोटल जो सीट्स निकला था, total seats, number of seats तीनों ब्रांच में कितना निकला था आपका 285। लेकिन बाद में इसको चेंज करके इस सीट को आपको 1289, सोच लीजिए कितना ह्यूज अमाउंट में। हालांकि बहुत समय के बाद लिया गया, इसलिए आपका ये सीट आपको बहुत ज़्यादा लग रहा है। इसका जो इससे पहले जब JE का जो एग्जाम हुआ था, इससे पहले जो JE का एग्जाम हुआ था आपका हमारे ऐसे ये ये आपका एग्जाम जो अभी आपको 2022 में हो रहा है, इससे पहले 2014 में हुआ था और इस बार 2022 में होने वाली है। तो ये आपका सीट्स था, चेंज करके ये किया गया। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको डिप्लोमा करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा आपको, डिप्लोमा। डिप्लोमा आप क्लास 10 के बाद कर सकते हैं या इंटर के बाद, आफ्टर 10 या इंटर। बहुत किसी ने 10 के बाद भी किया है, मैंने इंटर के बाद किया था। या आप 10th के बाद कीजिए या फिर आप इंटर के बाद कीजिए। जरूरी नहीं कि साइंस का स्ट्रीम का रहिएगा तो ही आप डिप्लोमा कर सकते हैं, आप कोई भी ब्रांच से कर सकते हैं। आप साइंस स्ट्रीम से हो या आर्ट्स स्ट्रीम से हो, आप मैकेनिकल इंजीनियरिंग, सिविल इंजीनियरिंग, आपका मेटलर्जी इंजीनियरिंग, आपका माइनिंग इंजीनियरिंग, आपका इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, बहुत सारे इलेक्ट्रिकल एंड कम्युनिकेशन सीईओ भी है, बहुत सारे ब्रांच से आप उसको कर सकते हैं। करने के बाद आपका वैकेंसी आएगी, फिर आपको वैकेंसी को फिलअप करना है। लेकिन याद रखिएगा 3 साल का फुल टाइम कोर्स होना चाहिए, 3 इयर्स कोर्स होना चाहिए। 3 इयर्स कोर्स होगा तो ही आपका वैलिड है। अब बोले 1 साल का करके सर 2 साल का करके हो जाएगा, नहीं, 3 इयर्स वैलिड कोर्स होना चाहिए तो ही आपका हो पाएगा। ये आपको बताएं कि क्या करना पड़ेगा। स्टार्टिंग क्लास 10 के बाद आप डिप्लोमा में एडमिशन कर सकते हैं प्राइवेट कॉलेज में या फिर सरकारी कॉलेज में। जिसको जल्दी लेना हो वो आप प्राइवेट कॉलेज से एडमिशन ले सकते हैं और मन लगा के मेहनत कीजिएगा तो 3 साल में आपका डिप्लोमा क्लियर हो जाएगा। 10 के बाद 10 3 साल में आपका डिप्लोमा क्लियर हो जाएगा, उसके बाद जब भी वैकेंसी आएगी आप उसके लिए एलिजिबल हैं।
बशर्ते कि आपका उम्र होनी चाहिए और फिर आप उसको फिलअप कीजिए, वो भी एक तरीका है। दूसरा क्या, बहुत कोई क्या करते हैं, इंटर कर लेते हैं, आई ए या I S C कर लेते हैं, उसके बाद डिप्लोमा में एडमिशन करवाते हैं, आप ये भी कर सकते हैं। लेकिन मेरा सजेशन है कि यदि आपको डिप्लोमा करना है तो आफ्टर टेन कीजिए, नॉट फॉर इंटर। आपको इंटर के बाद नहीं करना है, क्लास टेन के बाद कीजिए। बहुत जल्दी तीन साल में आपको आपके दोस्त लोग जब इंटर कंप्लीट करते हुए ग्रेजुएशन में नाम लिखेंगे तब आपका डिप्लोमा कंप्लीट हो जाएगा। समय बहुत कम समय में आप कर लीजिएगा, आप एलिजिबल वैकेंसी के लिए हो जाएंगे, वो ज़्यादा अच्छा है। आप कर सकते हैं कोई भी गवर्नमेंट कॉलेज से, जिसमें आपका गवर्नमेंट गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक भाग, भागा है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक धनबाद है, निरसा है, आदित्यपुर है, बहुत सारे रांची है, एडमिशन कर सकते हैं। इसके इसके लिए आपको पॉलिटेक्निक का एग्जाम होता है, आपका डिप्लोमा का एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम होता है, उसमें आपको अपीयर होना पड़ेगा और फिर आप उसको पास आउट किए तो आप फिर गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन ले सकते, आप उसको कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। ये सब नहीं करने से आपको प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन दाखिला लेना पड़ेगा, आपको मोटी रकम अदा करनी पड़ेगी, देनी पड़ेगी। पिताजी के पास पैसा है तो आप उसको भी कर सकते हैं, सर्टिफिकेट आपको मिल जाएगा, खाली आप याद रखिएगा वो आपका अप्रूव्ड होना चाहिए कॉलेज। ये हम लोगों ने जाना कि कैसे हम लोग उसके लिए एलिजिबल हो पाएंगे, तैयारी कैसे करेंगे। अब हम लोग आते हैं अगला जो क्वेश्चन आपका है, अगला क्वेश्चन है कि तैयारी हम लोग सर कैसे करें। एक्चुअली आपको तो कहते हैं आपका जब जब आप डिप्लोमा कर लीजिएगा, डिप्लोमा करने के बाद आप तैयारी आपका मान के चलिए कि आपका जो नॉलेज है आपका उस पर ब्रांच पेपर को लेकर आपका अच्छा है, लेकिन इसके बावजूद भी आपको नॉन टेक का नॉलेज होना पड़ेगा। कारण क्या है कि इसमें दो पेपर का जो इस बार का जो एग्जाम हुआ, इस बार आपका दो पेपर है, याद रखिएगा। आपका एक फर्स्ट पेपर था और दूसरा एक सेकंड पेपर, इसमें दो पेपर होता है। एकदम फर्स्ट पेपर में आपका क्या था, फर्स्ट पेपर में आपका 120 क्वेश्चन पूछा गया, जिसमें से आपका 80 क्वेश्चन 80 क्वेश्चन जनरल इंजीनियरिंग का था, जनरल इंजीनियरिंग का 80 क्वेश्चन था और 40 क्वेश्चन आपका नॉन टेक का था। नॉन टेक क्या होता है, जिसमें आपका जीके जीएस आते हैं, झारखंड के जी आपका जी जीके आता है, आपका इंडिया लेवल का जीके आता है, कंप्यूटर आपका कंप्यूटर नॉलेज वाला भी क्वेश्चन आपका रहता है, कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न रहते हैं आपका। इसमें आपका जीके जीएस हो गया, करंट करंट अफेयर भी एक दो क्वेश्चन रहते हैं, मतलब जितने भी टेक्निकल छोड़ के वो सारा चीज़ इसमें कवर रहता है आपको। इसमें वो 40 आपका क्वेश्चन है, ये प्रत्येक क्वेश्चन तीन नंबर कैरी करता है, तो टोटल 120 क्वेश्चन हो गया इंटू थ्री, मतलब ये टोटल 360 मार्क्स का होता है। एक क्वेश्चन गलती कीजिएगा, यदि एक क्वेश्चन गलती कीजिएगा तो आपका एक नंबर कट जाएगा, एक क्वेश्चन गलती करने पे आपका एक नंबर कट जाएगा। तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे आपका थ्री मार्क्स है, एक क्वेश्चन गलती करने पे आपका एक मार्क्स कटेगा। और सेकंड पेपर आपका ये कंप्लीटली आपका ब्रांच पेपर रहेगा, इसमें भी आपका 120 क्वेश्चन रहेगा, कैरी करता है थ्री मार्क्स, और ये आपका हो गया 360, मतलब टोटल मार्क्स कितना हो गया आपका 720। बस यही आपको रिजल्ट निर्धारित करेगा। सिर्फ आप non tech GK GS current affair और रीजनिंग वगैरह और कंप्यूटर का पढ़ के आप बोलिए मैं निकाल लूंगा, that is not possible. आपको आपका ब्रांच का पेपर का नॉलेज होना चाहिए तो ही आप ये कर पाएंगे। कि हम लोग क्या देखें कि फर्स्ट पेपर में आपका 360 नंबर का और आपका सेकंड पेपर में आपका 360 नंबर, तो टोटल 720 मार्क्स का होता है। सर तैयारी करने के लिए कहाँ जाना पड़ेगा? तैयारी करने के लिए आप रांची जा सकते हैं, धनबाद जा सकते हैं, जमशेदपुर जा सकते हैं और भी बहुत सारे जगह पे अलग अलग जिलों में, हजारीबाग जा सकते हैं।
लगभग तभी तो सब कुछ यूट्यूब के थ्रू होने लगा, ऑनलाइन होने लगा, तो बहुत कोई कोर्स खरीद लेते हैं और फिर ऑनलाइन से आराम से घर से बैठे तैयारी करते हैं। आप इसके लिए बाकी और भी जहाँ पर तैयारी होता है, जैसे कि आप लोग को मैंने जो बताया, वहाँ पे जा सकते हैं तैयारी करने के लिए, स्पेशली फॉर ब्रांच पेपर। और यदि जो बच्चे first year, second year, third year बहुत अच्छे से मेहनत किए हैं, उसके लिए कोई हमको लगता है कि कोचिंग का कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मैंने कभी कोचिंग नहीं किया। आफ्टर ये मतलब कंप्लीट होने जाने के बाद, आप कंप्लीट होने से पहले ही आप सारा कुछ कंप्लीट कर लीजिए, ताकि आप लोगों को किसी प्रकार का ज़रूरत ना पड़े। तो ये हम लोगों ने आपको बताया। लेकिन नॉन टेक का जो 40 मार्क्स होता है ना, वो बहुत बड़ा गेम आपका गेमर है ये, इसको आप एकदम बिल्कुल भी नज़रअंदाज ना करें, ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। इसीलिए आप एकदम बिल्कुल बिल्कुल भी इसको हल्के में ना लें कि ताकि आपको आगे चल के फिर दिक, दिक, दिक्कत हो, हो जाएगी तो फिर आप गड़बड़ करेंगे। एक कलम आप ले लेता हूँ मैं थोड़ा सा, एक सेकंड है। अब मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ जो आपको कि मैंने हम लोगों ने क्या देखा। तो हम लोगों ने ये देखा कि हम लोग JE कैसे बने, इसके लिए क्या क्या करना पड़ेगा वो मैंने आपको बताया। तैयारी कैसे करें, कहाँ से करें, ये मैंने आपको बताया। कोशिश यही कीजिए क्लास टेन के बाद डिप्लोमा करने का, यदि आपको JE बनना है तो क्लास टेन के बाद डिप्लोमा करने का, और साथ ही साथ आप तैयारी में भी लग जाइए, चाहे वो नॉन टेक का हो या फिर आपका टेक्निकल हो। तो आप तीन साल आप जो समय दीजिएगा, आप अच्छे समय दीजिए, आप बहुत कम समय में आप JE बन जाइएगा, बशर्ते कि आपको वैकेंसी आनी चाहिए। ये आप गवर्नमेंट के लिए मैंने बताया, गवर्नमेंट JE के लिए। और यदि आप जैसे कि पीएसयू में कीजिएगा, आपका जैसे कि national thermal power corporation limited, NTPC limited हो गया, रेल हो गया, भेल हो गया, सेल हो गया, या फिर डीआरडीओ हो गया, इसरो हो गया, ये सब में यदि आप पीजीसीआईएल हो गया, तो और भी बहुत सारे जो आपका पावर अथॉरिटी होता है उसमें आप कर सकते हैं। उसमें करने के लिए आपको ज़्यादा विशेष आपको मेहनत मतलब ज़्यादा दिन का वेट नहीं करना पड़ेगा। प्रत्येक साल वैकेंसी आता है, आप बस आपके पास एलिजिबिलिटी होनी चाहिए, आपका तैयारी होना चाहिए, आप हंड्रेड परसेंट बहुत कम समय में हो सकता है अठारह उन्नीस साल में आपको मतलब उन्नीस बीस साल में आप एकदम आराम से JE बन सकते हैं। बहुत कोई अभी तीस साल भी क्रॉस कर गए हैं। हालांकि आप झारखंड JE के वेट में रहिएगा तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। दो हज़ार चौदह में दिया था, दो हज़ार इक्कीस में सात साल का अंतर के बाद नोटिफिकेशन जारी हुआ, दो हज़ार बाईस में एग्जाम हो रहा है, उसमें एक बार एग्जाम कैंसिल हो गया, इसीलिए कि पेपर लीक हो गया था। अब पेपर लीक हो जाने के बाद फिर से उसको रद्द किया गया, रद्द करने के बाद फिर से फोटो अपलोड के लिए फिर से नोटिफिकेशन निकाल के फिर ऐसे ऐसे किया गया, फिर अभी एग्जाम होने वाला है आपका तेईस तारीख, जो आपका अभी इसी महीने का हम लोग तेईस तारीख को शुरू कर होगा एग्जाम, आपका सात ग्यारह तक, सात नवंबर तक चलेगा। आगे आते हैं हम लोग इस पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि इसका जो नोटिफिकेशन जो आया था इस पर हम लोग थोड़ा सा आप लोगों के साथ चर्चा करते हैं। एक्चुअली में जो ये वैकेंसी आया था झारखंड जो JE का, वो आपका दो हज़ार इक्कीस में आया था, दो हज़ार इक्कीस में आया था। थोड़ा पेन चेंज कर लेता हूँ, आपको सुविधा होगा। ये दो हज़ार इक्कीस में आपका आया था, ये आपका दो हज़ार इक्कीस का छठा वैकेंसी था, इसलिए छः दो हज़ार इक्कीस करके वैकेंसी आया था। स्टार्टिंग में ये आपका जो सीट था वो मैंने आपको आपके साथ चर्चा कर चुका हूँ, टू एटी फाइव।
बाद में इसको मॉडिफाई करके 1289 किया गया, ये जान गए। इसके बाद क्या हो गया कि इसके बाद आपको आ, सात आपका इसका एग्ज़ाम आपका जुलाई महीना आपका सातवां महीना में इसका आपका पहला एग्ज़ाम हुआ। आ, ये आपका एग्ज़ाम का जो डेट था वो तीन सात दो हज़ार बाईस था। आपका जो एग्ज़ाम का जो फर्स्ट एग्ज़ाम का डेट था, आपका एग्ज़ाम डेट डेट था आपका तीन सात दो हज़ार बाईस में इसका पहला एग्ज़ाम हुआ। हमारे इस झारखंड के, हमारा जो झारखंड राज्य है इसमें चार जिला में इसका आपका सेंटर था, आपका बोकारो, धनबाद, जमशेदपुर एंड रांची में। किसी कारणवश इसका पेपर लीक हो जाने के कारण इसको जो एजेंसी एग्जाम ली थी फिर उसको रद्द किया गया सरकार के द्वारा, और फिर इसका ये आपका जो नोटिफिकेशन निकाला गया तीन सात के बाद जो इसका नोटिफिकेशन निकाला गया आपका 22 दिन के बाद नोटिफिकेशन निकाला गया पच्चीस सात दो हज़ार बाईस को एग्जाम के रिजेक्शन को लेकर, किसको लेकर, रिजेक्शन को लेकर के आपका एग्जाम रद्द कर दिया गया है पूरी तरह। और फिर ये नया एजेंसी को दे दिया जाता है इस एग्जाम को करवाने के लेकर, जिसमें से झारखंड आपका जो अभी एग्जाम होने वाली है जिसमें झारखंड के बोकारो जिला को हटा दिया गया है एग्जाम सेंटर के रूप में और उसके जगह में हजारीबाग को इंक्लूड किया गया है। तो इसमें हम लोग ये देखें कि पच्चीस सात आपको इसके बाद क्या हो गया, इसके बाद नया आपका जो नोटिफिकेशन आया वो आपको तीस तारीख को आया, थर्टी नाइन को, आपको तीस नौ को आपका नया नोटिफिकेशन आया तीस नौ दो हज़ार बाईस को। इस नोटिफिकेशन में आपको फोटो आपको फोटो अपलोड करने के लिए बोला गया और सिग्नेचर, फोटो एंड सिग्नेचर, क्या आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर दिए। इसमें आपको समय दिया गया ग्यारह तारीख तक, ग्यारह तारीख तक, ग्यारह दस तक दिया गया। फिर इसके बाद में दे, देखा गया कि बहुत सारे बच्चों ने फोटो अपलोड और सिग्नेचर अपलोड नहीं किया गया, एक दिन का और समय ग्रेस दिया गया और आपको बारह दस तक, बारह दस दो हज़ार बाईस तक आपको फोटो अपलोड करने के लिए समय दिया गया। और इसके बाद फिर अभी जो आपका जो सत्रह तारीख को जो वैकेंसी आया, सॉरी सत्रह तारीख को जो नो, नोटिफिकेशन आया उसमें बताया गया कि आप अट्ठारह तारीख से लेकर बाईस तारीख का आपको शाम छः बजे तक आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और आपका एग्जाम आपका तेईस दस से शुरू हो जाएगा, सो लेकर आपका सात नवंबर तक चलेगा, सेवन नवंबर तक आपका एग्जाम चलेगा। आप बिल्कुल भी देरी ना करते हुए आप आराम से एग्जाम को क्वालिफाई कीजिए और फिर आप सक्सेस होइए। तो ये हम लोगों ने बताया आपको कि कहाँ कहाँ पर आपका एग्जाम है, कब क्या है, चार सेंटर बताया मैंने आपको। और आप इसमें SALARY कितना मिलता है इस पर थोड़ा सा चर्चा करते हैं, ज़्यादा इसमें बृहद हम लोग घुसेंगे नहीं, नहीं तो फिर मेरे तो वाट लग जाएगा। आगे आते हैं। <laughs> एक्चुअली इसमें SALARY क्या है आपका पैंतीस हज़ार चार सौ का इसका बैंड दिया गया है। इसमें जो JE का जो बैंड दिया गया है वो आपका पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक। यदि सेम ग्रेड में रहेंगे तो आप स्टार्टिंग यहाँ से कीजिएगा और आपका ये बेसिक यहाँ तक जाएगा आपको लास्ट। ये आप सेम ग्रेड में रहे तो, हालांकि ग्रेड चेंज होने के बाद आपका तो फिर आप दूसरे स्लैब में आ जाइएगा। पैंतीस हज़ार पाँच सौ आपका ये बेसिक रहेगा। इसमें आपको डीए मिलेगा, डियरनेस अलाउंस जिसको हम लोग बोलते हैं सरकार की तरफ से, तो झारखंड सरकार का लगभग अभी थर्टी एट परसेंट चल रहा है। आपका एच आर ए जो आपको रहने के लिए कॉम्पोनेंट अलाउंस आपको नौ परसेंट कर दिया जाएगा। आपको मेडिकल लगभग थाउजेंड रुपीज़ के करीब शायद आगे पीछे भी होता होगा ये दिया जाता है। मतलब लगभग कुल मिला जुला के आप मान के चलिए पचास परसेंट का अलाउंस मिलता है और आपका बेसिक थर्टी फाइव परसेंट है, मिला के आप कुल मिला जुला के बावन हज़ार पाँच सौ तक जाइएगा। ये आपका ग्रॉस पेमेंट है, ग्रॉस पेमेंट, ये आपका टोटल पेमेंट है। इसमें से आपको लगभग दस परसेंट मान के चलिए कि आपका पीएफ अकाउंट में कटेगा, तो मान के चलिए दस परसेंट मतलब साढ़े पाँच हज़ार के करीब मानिए, साढ़े पाँच हज़ार करीब मतलब छः हज़ार ही मानिए, तो आपका इन हैंड आपको मान के चलिए कि पैंतालीस हज़ार से सैंतालीस हज़ार के बीच में आपको मिल सकता है। ये आपका इन हैंड SALARY है। ये बहुत किसी का अवेटेड क्वेश्चन था कि सर मिलता कितना है। आ, ये आपको जो आपकी जो कमाई है वो आपको पैंतालीस से सैंतालीस हज़ार के बीच में मिलेगा। अब बोलेंगे सर सभी JE का नहीं है, जैसे कि अब अलग अलग पी एस यूज़ के अलग अलग पेमेंट होते हैं कि हो सकता है जैसे हम लोगों का ज़्यादा पेमेंट बनता है, उस तरह बहुत किसी का किसी पी एस यू में कम पेमेंट बनता है। अकॉर्डिंग टू मतलब उसका बेसिक पे आपका कि आप किस बेसिक के अंतर्गत आ रहे हैं। ये आपको झारखंड गवर्नमेंट का मैंने बेसिक के बारे में बताया, इसका SALARY कितना बनेगा, पैंतालीस हज़ार सैंतालीस हज़ार के बीच आपका इन हैंड बनेगा। थोड़ा बहुत एक दो हज़ार आगे पीछे हो सकता है, लेकिन आपका लगभग लगभग यही बनेगा। ये आपका मैंने आपके साथ बेसिक का बात किया। हालांकि इसमें बहुत सारे फैसिलिटीज़ भी होते हैं। पी एस यूज़ में क्या होता है, थोड़ा फैसिलिटीज़ ज़्यादा होते हैं, बोला जाए तो उनको मेडिकल फैसिलिटीज़ एकदम इसमें एक हज़ार रुपया था, उसमें आप अनलिमिटेड बहुत किसी कंपनी का रहता है कि आप अपने परिवार का और अपना इलाज आप अनलिमिटेड कर सकते हैं, कोई इशू नहीं, आपके हेल्थ पे ध्यान दिया जाता है, बोनस वगैरह का ध्यान दिया जाता है, बोनस आप पूजा वगैरह में कर सकते हैं, छुट्टियाँ ज़्यादा होती है झारखंड गवर्नमेंट के मुकाबले, तो उस प्रकार है कि बहुत सारे चीज़ है। उसके बाद और भी बहुत सारे अलाउंस मिलता है, पेट्रोल अलाउंस मिलता है, बहुत किसी स्टेट गवर्नमेंट में शायद मिलता है नहीं मिलता मुझे उतना पता नहीं, लेकिन जैसे हम लोग को मिलता है वो मैं आपको बताया। आगे ये है, आपको पूछा गया है कि SALARY कितना, अब वैकेंसी कब निकलता है। वैकेंसी के बारे में आप जानते हैं झारखंड का, हमारे झारखंड सरकार के स्थिति बहुत अभी गंभीर बनी हुई है, क्योंकि ये jssc का एग्जाम होने में ही इतना समस्या हो रहा था कि अभी तो करंट में अभी सही हुआ है। आगे आते हैं इस पे कि JE का वैकेंसी निकलता कब, दो हज़ार चौदह में निकला तो दो हज़ार बाईस में, मतलब आठ साल का गैप है। आप समझ जाइए कि आपको कब तैयारी करना है, कैसे क्या करना है। अब उसके अनुसार आपको अपना तैयारी करना है, कोशिश करना है पीएसयू पे जॉब लेने के लिए। पीएसयू इसलिए आपको बता रहे हैं, आपको एज झारखंड JE के मुकाबले आपको ज़्यादा सुविधा मिलेगी, ज़्यादा हो सकता है कि रकम भी मिलेगा और आपका थोड़ा सा लाइफ स्टैंडर्ड भी आपको उसके मुकाबले थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा Jharkhand JE के मुकाबले। मैं ईमानदारी का कमाई की बात कर रहा हूँ, आप एकदम अच्छे से तैयारी कीजिए। टेंथ क्लास के बाद डिप्लोमा कीजिए, डिप्लोमा के बाद आप तैयारी में ही आपको उस जो तीन साल का जो आपका डिप्लोमा रहेगा आप उसी में तैयारी अच्छे से जम के कीजिए, ताकि आपको फिर से कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन ना करना पड़े। अब उसी तीन साल में आप अच्छे से तैयारी कीजिए। साथ ही साथ यदि आप ज़्यादा एलिजिबल हो, ज़्यादा कुछ बड़ा करना चाहते हैं तो आप डी टू डी कर सकते हैं, डिप्लोमा टू डिग्री। आप बहुत अच्छे रिस्पेक्टेबल जॉब में आप काम कीजिएगा। डिप्लोमा से बहुत बड़े पोस्ट में आप रहिएगा। मैं आप लोगों के साथ यही मैं आपको एक सजेशन देता हूं कि आप कभी भी डिप्लोमा के बारे में ना सोचें, आप डिप्लोमा को डिप्लोमा को डिग्री में चेंज करने की कोशिश कीजिए, अच्छी आपको रकम मिलेगी आपको SALARY के तौर पे। मैं आप लोगों से फिर इसके बाद चर्चा करूंगा। मैंने आपके साथ बहुत सारा चीज़ चर्चा किया आ, कि क्या क्या मिलता है, क्या क्या वगैरह वगैरह। ये इस नोटिफिकेशन मतलब है इस स्लाइड के थ्रू मेरा जो मेन आपका जो मकसद था आप लोगों के बीच में झारखंड को लेकर आना था। मैं आप लोगों को और मैं आप लोगों के साथ झारखंड का दर्शन करेंगे, झारखंड के भूगोल से, झारखंड के आ, पूरी हम लोग आ, जो भी हमारी झारखंड में जो अभी मिनरल्स पाए जाते हैं, नदियाँ पाई जा नदियाँ जो होती है, और जो भी हमारे इसका रिलेटेड जो भूगोल है, इनकी जो राजनीतिक दशा है, इनकी जो आर्थिक दशा है, इसके बारे में टोटल हम लोग एक दूसरे से चर्चा करेंगे। और हम लोग कोशिश करेंगे कि आप झारखंड से रिलेटेड कोई भी जॉब, आपका jssc हो, जेपीएससी हो, या फिर झारखंड पुलिस हो, या फिर झारखंड से स्टेट्स के रिलेटेड कोई भी आपको जॉब हो, मैं आप लोग के साथ एक कंप्लीट पैकेज पार्ट वाइज आपके लिए लाऊंगा और कोशिश करूंगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझा पाऊँ, ज़्यादा से ज़्यादा आपको हेल्प कर पाऊँ, ताकि मैं और आप दोनों साथ चलें और हमारे इस झारखंड की दशा को हम लोग सुधारेंगे। हमारा झारखंड बहुत पीछे है। हम लोग इतनी जो मिनरल संपदा, इतनी जो खनिज संपदा होने के बावजूद भी आज हम लोग झारखंड में हम लोगों को गरीब राज्य में गिना जाता है। कहीं ना कहीं बहुत तकलीफ होता है कि हमारे जो राजनीतिक स्थिति हमारे झारखंड की राज्य की जो रही है वो सही रही नहीं, नहीं रही है। ऐसे ही हम लोग को बोला जाता है सोनार झारखंड, मतलब सोना का झारखंड। लेकिन क्या कीजिएगा, हम लोग सोनार झारखंड हम लोग का अभी नहीं हुआ है। हम लोग को बस जागरूक होना है, एजुकेटेड होना है और हम लोग अच्छे अच्छे जॉब क्वालिफाई करके हम लोगों को इस स्थिति को सुधारना है आ, कि ताकि हम लोग एक दिन झारखंड को रियल में सोना बना दें, कि मतलब सोनार झारखंड बोलते हैं ना, हमारा सोनार झारखंड हम लोग बनाएंगे ज़रूर। बस आप लोगों का साथ की आवश्यकता है, आप हमारे साथ बस डिस्कस में लगे रहिए। हमारे वीडियो को बहुत ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। ये आप ही लोगों की स्टेट से है और कोशिश कर रहे हैं कि मैं आप लोगों के लिए सब कुछ आपको इस प्लेटफॉर्म में मैं फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करवाऊं, कि ताकि हम लोग मिलकर हम लोग इस देश की दशा को सुधारेंगे। हमारे देश जो आर्थिक स्थिति इनकी बहुत अच्छी मतलब सबलता प्राप्त मतलब प्रदान करने के लिए हम लोग एक दूसरे के साथ मेहनत करेंगे। आप लोग साथ फिर मिलेंगे दोस्तों, जय हिंद।